की व्यवस्ता की गई है पीएम विश्वकर्मा काउशल सम्मान यानि पीएम विकास करोडों विश्वकर्माओं के जीवन में बहुत बड़ा बडलाव लाएगा साथियों शहरी महलाओं से लेकर गाओं में रहने वाईली महलाएं हो कारोवार, रोजगार में वस्त महलाएं हो या घरकाम में वस्त महलाएं हो उनके जीवन को आसान बनाने के लिए बीते वर्षों में सरकार ने अनेक विद कदम उठाए हो जल जीवन मिशन हो, जुलाय योजना हो, पियम आवास योजना हो ऐसे अनेक कदम इन सब को बहुत बड़ी ताकत के साथ आगे बढ़ाया जाएगा उसके साथ साथ महिलास सेलफेल गुरूप एक बहुत बड़ा सामर्तवान छेत्र आज भारत में बहुत बड़ी जगा अपने हाफ एक्वायर कर चुका है उनको अगर थोड़ा सा बल मिल जाए तो मिरेकल कर सकते हैं और इसलिए विमेंस सेलफेल गुरूप उनके सर्वांगिन की विकास के लिए नई पहल इस बजेट में एक नया आयाम जोड़ेगी महिलाओं के लिए एक विशेस बचत योजना भी शुरू की जा रही है और जन्नन एकाउन के बाद ये विशेस बचत योजना सामान ये परिवार की गुरूहने माताओ बेहनों को बहुत बड़ी ताकत देने वाली है ये बजेट सहकारिता को ग्रामिन अर्थिववस्ता के विकास की दूरी बनाएगा सरकार ने कोपरेटिव सेक्टर दे दुनिया की सबसे बड़ी अन्न भंडारन योजना बनाई है स्टोरेज के परिस्टी बजेट में नए प्राइमरी कोपरेटिव बनाने के लिए एक महत्वकांची योजना का भी अलाम हुआ है इससे खेती के साथ साथ दूद और मचली उत्पादन के खेतर का विस्तार होगा किसानों और शुपालतों और मचारों को अपने उत्पाद की बहतर कीमत मिलेगी साथियो अब हमें डिजिटल पेमेंट्स की सबलता को एग्रिकल्चर सेक्टर में दोहरना है इसलिए इस बजेट में हम डिजिटल एग्रिकल्चर इंट्रास्टर्चर के एक बहुत बड़ी योज़ना लेकर आए है आज दुनिया इंटरनेशनल मिलेट येर मना रही है भारप में मिलेट्स के अनेक प्रकार है अनेक नाम है आज जब मिलेट्स गर-गर में पहुंच रहा है पुरी दुनिया में पप्लर हो रहा है तो उसका सरवाधिक लाप भारत के छोटे किसानों के नसीब में है और इसलिए आवश्चक है नए तरीके उसको आगे ले जाए जाए इसकी एक नई पहचान विश्रेश पहचान आवश्चक है इसलिए अब इस सुपरफूर को स्री अन्न की नई पहचान दी गई है उसके प्रोच्षान के लिए भी अनेक भी द्योजनाएं बनाए गई है स्री अन्न को दी गई प्राफिक्ता से देश के छोटे किसानों हमारे आदिवाधी भाईवें जो किसानी करते हैं उनको आर्थिक संबल मिलेगा और देश वाचियों को एक स्वस्त जीवन मिलेगा साथियों ये बजेट सस्टेनेबल फीचर के लिए ग्रीन ग्रोथ ग्रीन एकोनोमी ग्रीन एनरजी ग्रीन इंफ्रासेक्टर और ग्रीन जॉब्स को एक अभूत पुर्व विस्तार देगा बजेट में हमने टेक्नोलोजी और न्यू इकोनोमी पर बहात अधिक बल दिया है एस्पिरेशनल भारत आज रोड रेल मेट्रो पॉर्ड वोटरवेज हर खेतर में आधूनिक इंफ्रासेक्टर चाहता है नेक्स जनरेशन इंफ्रासेक्टर चाहिए दो हजार की चौदा की तुलना में इंफ्रासेक्टर में निवेश पर चार सो परसंड से जादा के वृद्धी के गई हैं इस बार इंफ्रासेक्टर पर दस लाग करोड रुप्ये का अभुत्परव इंवेस्टमेंट भारत के विकास को नई उर्जा और तेज गर्ति देगा ये निवेश युवाओं के लिए रोजगार के नए आउसर प्रदा करेगा एक बहुत बड़ी आबादी को आएके नए अवसर प्लद कराएगा इस बजेट में इज अब बिजनेस के साथ साथ हमारे उद्योगों के लिए क्रेडिट सपोर्ट और रिफॉर्म्स के अभियान को आगे बढ़ाया गया है MSM के लिए दो लाग करोर रुप्य के अतिरित रण की गारंटी की व्यवस्था की गई है अब प्रिजन्टिव टैस्क की लिमिट बढ़ने से MSM को ग्रोग करने में मदद मिलेगी बड़ी कमपनियां द्वारा MSM को समय पर पेमेंट मिले इसके लिए नई व्यवस्था बनाई गयी है चांथियों बहुत तेजी से बदलते भारत में मद्यमवर्ग विकास हो या व्यवस्ता हो साहस हो या संकल्प लेने का सामर्थ हो जीवन के हरक्षेत्र में आज भारत का मद्यमवर्ग एक प्रभुख धारा बना हुआ है संब्रूत्य और विख्षित भारत के सपनों को पूरा करने के लिए मद्यमवर्ग एक बहुत बड़ी ताकत है जैसे भारत की युवा शक्ति ये भारत का विशेश सामर्त है वैसे ही बढ़ता हुआ भारत का मद्यमवर्ग भी एक बहुत बड़ी शक्ति है मद्यमवर्ग को ससकता बनाने के लिए हमारी सरकार ने बीते वर्षों में अने को निर्ने लिए और इज अफ लिविंग को सुलिशित किया है हमने टैक्स रेट को कम किया है साथ ही प्रोसेस को सिंप्लिफाइड ट्रांस्परेंट और फास्ट किया है हमेशा मद्यमवर्ग के साथ खड़ी रहने वाली हमारी सरकार ने मद्यमवर्ग कोट टैक्स में बड़ी राहत दी है इस सर्वस पर्षी और विक्सित भारत के निर्मान को गती देने वाले बजेट के लिए मैं फिर एक बाद निर्मला जी और उनकी पूरी टीम को बहुत बहुत बधाई देता हूँ और देश वासियों को भी बहुत बधाई के साथ साथ मैं आवान करता हूँ आईए अब नया बजेट आपके सामने है नए संकल को लेकर के चल पड़े ट्वेंटी फोटी सेवर में समरुद्ध भारत समर्थ भारत हर प्रकार से संपन्न भारत हम बना के रहेंगे आईए इस यात्रा को हम आगे बढ़ाएं बहुत बहुत धन्यवाद